हलो गाइज, वेलकम बैक टू माई चैनल, चलिए आज कुछ नया देखते हैं मेहंदी में मैं कौन सा ओयल यूज करती हूँ, कैसे यूज करती हूँ आज मैं आपको थोड़ा सा छलक दिखाने वाली हूँ और मैं मेहंदी का कौन कैसे पैक करती हूँ और कैसे उसकी ब्रैंडिंग होती है अब वो दिखाने जा रहे हूँ आप लोगों को तो आज का वीडियो पूरा अन तक देखना इससे आप लोगों को मेहंदी पैकिंग के बारे में और मेहंदी कैसे बनाते हैं इसके बारे में एक नॉलेज आ जाएगा और ओयल में क्या क्या रहता है आज ये भी बोलूंगी मैं जो ओयल यूज करती हूँ वो मिक्स ओयल है और ये मेरा खुद का ब्रैंड है तो कोई भी अगर ओर्डर करना चाहेगा तो वो ओनलाइन से आसानी से पर्चेस कर सकता है देखे मैंने यहाँ कौन पहली बना लिया था क्योंकि इससा असानी रहती है के बाद में महेंदी करने से क्योंकि मुझे बल्क में ओर्डर आते हैं तो मुझे थोड़ा टाइम लगता है और आप देख सकते हैं कि मैं किस तरीके से अभी कौन को फील कर रही हूँ यहाँ मैं जल्दी जल्दी दिखा रही हूँ अगर आप लोग कमेंट करोगे तो शॉर्ट वीडियो में मैं रियल टाइम जो है कौन भादना जो है वो मैं दिखा दूंगी ठीक है तो आज देख लीजिए कि पैकिंग कैसे करते हैं पैकिंग का सही तरीका क्या है अगर आप ऐसे सील कर लेंगे तो आपका जो मैंदी है वो कही से भी लीक नहीं होगा और मैंदी को होल्ड करके ऐसे उसमें टेप मार दीजिए दो तरीके से टेप मारिएगा उसके बाद नीचे के मूँ में टेप मारना जरूरी है क्योंकि उपर से प्रेशर आने के कारण महेंदी नीचे से लीक होने लग जाती है तो उसके कारण हमको पहले इसका टिप बंद करना पड़ेगा क्योंकि मैं ओपें टिप कॉन बनाती हूँ और ओपें टिप कॉन में बड़ी मुश्किल रहती है क्योंकि कोन के मूँ से जादा प्रेशर आने पर जो है महेंदी निकलने लग जाती है तो देख लीजिए आप लोगों को स्टेन भी दिखा दिया मैंने फॉरन के फॉरन उठाने के बाद एक सुईट ओरिंज कलर आ जाता है और आप मेरा हाथ देख सकते हैं हाँ यह हाथ मेरा थोड़ा गंदा दरूर लग रहा होगा मगर यह प्रॉफेशन है तो मुझे तो मेरा हाथ हमेशे ऐसे रंगा हुआ अच्छा ही लगता है अभी में सारे जो कॉन मैंने दस कॉन यह बनाया थे दस कॉनों को मैं अच्छे से पैक कर लूँगी तो यह मेरा कॉन रेडी हो गया आज आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया जारे , पैंने टों करता है कि महंधी का यूज infra और ब्लीक तील 2 में 3 तीन इंग्रीडियंस है मैंने 11 ग्राम महंधी जो ली तियोग में 30 irm ढखनाए तो मुझे चाहिए था 10 कोन, तो मैंने 10 कोन यहां बना लिया है, और वैसे तो इससे 20 कोन बनते हैं, थैंक यू सो मुझ, अब लोग को मेरा वीडियो कैसा लगा, यह अब मुझे जरूर कमेंट में बताईएगा, आज के लिए बस इतना ही, और अगर आप लोगों को कोई भी क बेरी है, तो आप कमेंट बाक से में,